हेला अब्रिवान उमीद तो तुसी सारे बहुत वधिया है कि हूं आज दिए स्विल्डो चापा गाल करांगे कि जड़े स्टुडेंट्स नूँ दिक्कत आ रही है कि टैंसिस दे विच फॉर्म्स और वर्ब याद करें दी कि फर्स्ट फॉर्म और वर्ब कित्थे लगोगी सेकेंड फॉर्म और वर्ब कित्थे लगोएं थर्ड फॉर्म और वर्ब करें टैंसिस लगोगी जड़े स्टुडेंट्स नूँ ए दिक्कत आ रही है सो एक ट्रिक नाल आपकी हो सारी फॉर्म्स और वर्ब किया सारे टैंसिस दे विच याद कर लागे ठीक है सिंपल जो ट तो टैंसिस और नूँ पताएगा कि चार केटगरीज तुसी क्या सब्सक्राइब देनेगे सब्सक्राइब आपनी आएं दियागी सिंपल या इंडफिनेट जीनू आपके दिन ने आगे दैन अपने को लाएं दिया कंटिनूस दैन अपने को लाएं दा पर्फेक्ट दैन अपने को लाएं दा पर्फेक्ट कंटिनूस सब्सक्राइब दास दिन नहीं आगी ठीक है दासता तो सब्सक्राइब नू पता लाग गया कि यह चार केटिगरीज दिविच डिवाइड उन्द है इन्ना सारे टैंसेज लो मिलाके अपने को ल किन्ने उन्देने टोटल बार टैंसेज एमाराइब राइट दैन फुन्ज का याद करन दा ठीक है कि एद्धन एक स्पाइड़ डाइग्राम बना लिया ठीक है वान यू थी एन फ़ो ठीक है एद्ना एक किया तृम स्पाइडर डाइग्रम बना थो सब्सक्राइब ज़न कर देंसेड़ आपने को 12 टैंसेज आइँ यह चिन्वाइड देंसे लिंक द विच लगी है जड़ा हैगा past indefinite जब past simple tense जी लूँ अपक है दिनने आवे जड़ी अपनी second form of verb है बस सिर्फ एक कोई टेंस चे लगी है बारा दे विच्छों बस होरे किते भी नहीं लगी होई second form of verb यदा जापता निबड़े होना आगया third form of verb जड़ी third form of verb है गी है उत्तिन tenses दे विच लगी है perfect tense जबी ठीक है तिन्नो present past and future तिन्नो present past and future perfect tenses दे विच किया third form लगी होई अपनी verb दी इत्ते लिक भी दिन्निया में past present and future ठीक है ए रच आपनी लगी होई आगी third form of verb perfect अपनी third form था भी जब बनी पड़या जड़ी आगी first form of verb जड़ी simply first form of verb लगी होई एगी वो लगी होई आगी present and future indefinite या simple tense जिन्नों तुसी क्या देनने होगे चीग है इत्ते अपने लगी होई है first form of verb देखो इनने अपने tense clear होगे इनने चो अपने छे tense clear होगे ते छे रहागे चे गड़े गड़े रहागे continuous and perfect continuous तिन्नों तेंसी फिर आएन दी अपनी कोल verb दी first form नाल ing आएन दी है जड़ी वो केड़े टेंसी चे लगी होई है जड़े आपना उन गल करके हटे है तिन्नों continuous तो तिन्नों perfect continuous past, present, future, continuous past, present, perfect, continuous ये तिन्नों तेंसी दे वीच प्लस helping verb दे अपनी verb form दी first form नाल ing लगिया छे टंस अपने एथ्थे clear होगे एक टंस अपना एथ्थे clear हो गया एजड़ी second form of verb है ना वो only positive sentence दे वीच लगी होई है पास्ट इंडफिनेट दे only positive या affirmative टंस तुसी जिन्नों कहा दिनने होगे ठीक है ओड़े च लगी होई है एड़े वीच नेगेटिव ते interrogative sentence है ओदे च भी first form लगी होई है कि यह चीज़ा तुसी खास्तियान रख रहा है second form of verb उनने positive sentence जब पास्ट इंडफिनेट दे ठीक है बाकी उनना च first form दी वर्ब ही है कि है नाउ हुन देखो अपने बाकी सारे टंस की एथी कवर होगे देखो इक टंस अपने किया वह फॉर्म अब वर्ब किया याद कर लिएगी जिन्नानों नहीं समझ आया है ठीक है या फिर भी किते डाउट लगदा मैं दूबारा explain कर दिनने या बड़ी साइड़ी डाइग्रम ना कि नथिंग यू है टो सिंपल एक छोटी जी डाइग्रम नाला करो इद्धा ठीक है सेकिंड फॉर्म वर्ब अपनी किते लगई आप पास ये डाफिनेट देविच पास इंपल टेंस ओनली पॉजिटिव और अफर्मिटी संटेंस जीड़ा होदे चाहिए इंदा इंटारोग अपनी किते लगई है ठीक है फर्स्ट फॉर्म वर्ब अपनी किते लगई आगी प्रेजेंट एंड फूचर इंडाफिनेट नाल ठीक है, third form of verb अपनी कित्थे लगई है past, perfect and future sorry past perfect, future perfect and present perfect एदिछ अपनी की लगई है, third form of verb ठीक है, 6 टेंस अपने इत्थे कवर होगे बारादे बारादे टैंसे किया सोटे कवर होगे ठीक है एक सिंपल जे ट्रिक सीगी तो नो फॉर्म जा वर्ब याद करन दी चीक है वीडियो वदिया लगी शेयर करियो लाइक करियो सस्क्राइब करियो फिर भी किते डाउटा तुसी मेंन कमेंट करके कुछ साथ है